जिस किसी से भी सुपरस्टार सलमान खान का नाम जुड़ जाता है, उसका हिट होना लगभग तय हो जाता है। हाल ही में खबर आई थी कि करीना कपूर कांग्रेस पार्टी से भोपाल से चुनाव लड़ सकती हैं, लेकिन ये खबर पूरी तरह से गलत साबित हुई। अब इंदौर के कुछ कार्यकर्ताओं ने सलमान खान को इंदौर से चुनाव लड़ने की मांग की है, जो कि सुर्खियों में छाया हुआ है। कांग्रेस के प्रदेश सचिव राकेश यादव ने सलमान खान के लिए ये मांग की है कि उनको कांग्रेस पार्टी के लिए इंदौर से उम्मीदवार बनाया जाना चाहिए। सलमान खान को कई बार कांग्रेस का प्रचार करते देखा गया है। इसके पहले कांग्रेस पार्षद योगेंद्र सिंह चौहान उर्फ गुड्डू चौहान ने राहुल गांधी को पत्र लिखकर कि उनको उम्मीदवार बनाया जाना चाहिए, जिससे पार्टी को काफी ज्यादा फायदा हो सकता है। करीना कपूर के चुनाव लड़ने की खबर पर करीना कपूर ने इस बात को पूरी तरह से नकार दिया है और कहा है कि वो किसी भी तरह का चुनाव नहीं लड़ रही हैं, बल्कि वो अपने करियर पर ध्यान दे रही हैं। लेकिन अब सलमान खान को लेकर इस खबर ने धमाल मचा दिया है। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.